हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे यूपी बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2021 और 2022 के बारे में कि इस बार बीएड की कुल कितनी सीटें भरी गई हैं, अभी कुल कितनी सीटें खाली हैं और बीएड फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम कब होगा, जिनका भी एडमिशन हो गया है तो उनका जो है पहला एग्ज़ाम कब होगा और बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 का फॉर्म कब आएगा, एग्ज़ाम कब होगा, एडमिशन कब होगा, सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको 2022 में यूपी से बीएड करना है तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जो भी बीएड की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले मेरे चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी। और एक दिसंबर से बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2022 के लिए क्लासेस मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, तो आप लोग जुड़ जाइए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सुपर टेट की एक बहुत ही अच्छी बुक के बारे में बताना चाहता हूं। यहां पे आप लोग देख सकते हैं चक्षु पब्लिकेशन की बुक है। आप लोग अगर सुपर टेट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग चक्षु पब्लिकेशन की बुक से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी बुक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं न्यू पैटर्न पर आधारित है ये बुक। इसका कवर पेज आप लोग देख सकते हैं, ये प्राथमिक स्तर के लिए है। इसमें जो है आपको पाँच हज़ार प्लस क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे और ये गाइड है। इसमें आपको 14 सब्जेक्ट के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और चार माह की समसायिकी और 2018-19 के हल प्रश्न पत्र भी आपको देखने को मिलेंगे। ये जो बुक है आपको हर मार्केट पे आसानी से मिल जाएगी। आप लोग इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर करके घर बैठे मंगवा सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, तो आप लोग परचेज कर सकते हैं ऑनलाइन भी। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें जो है समझाया गया है। ये इसका सिलेबस है, कहाँ से किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन क्वेश्चंस आते हैं, किन किन टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं पिछले वर्षों में जैसे किन टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो सारी चीज़ें इसमें डिटेल में दी गई हैं। तो बहुत ही अच्छी बुक है, चक्षु पब्लिकेशन की बुक से आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये आज की अपडेट है। बीएड इस बार भी बीस हज़ार सीटें खाली रह गई हैं बीएड में, यानी कि टोटल बीस हज़ार सीटें जो हैं खाली रह गई हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये आज की अपडेट आई है। टोटल अभी भी बीस हज़ार सरकारी व प्राइवेट कॉलेजों की जो है सीटें अभी भी खाली हैं, बट अब जो है एडमिशन आपका नहीं होगा। डेट चली गई है डायरेक्ट एडमिशन की भी, अब जो है एडमिशन नहीं होगा। यहाँ पे देख सकते हैं इस बार जो रिज़ल्ट आया था मात्र 20 दिनों में जो है रिज़ल्ट आ गया था एंट्रेंस एग्ज़ाम का, और पिछले बार जो है 27 दिनों का समय लगा था। अब हम बात करते हैं 2022 के बारे में। थोड़ा सा हम इसके बारे में भी बात कर लेते हैं कि बीएड फर्स्ट ईयर का जो है एग्ज़ाम कब होगा। देखिए, अगर आपका सेमेस्टर वाइज है तो नवंबर से सिक्स मंथ ऐड कर लीजिए। नवंबर हो गया आपका, दिसंबर हो गया, जनवरी हो गया, फरवरी हो गया, मार्च हो गया। वही फरवरी मार्च में आपका एग्ज़ाम हो सकता है अगर आपका सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम होगा। दो साल में चार एग्ज़ाम होंगे। अगर आपका ईयरली बेस पे होगा तो 10 से 11 मंथ बाद जो है आपका पहला एग्ज़ाम होगा। क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, आप लोग क्लासेस कर सकते हैं कॉलेजों में।
अगर नहीं करना है तो लास्ट में आप लोग इजी नोट वगैरह पढ़ सकते हैं या बुक्स अभी से लेके पढ़ सकते हैं। कोई भी बुक ले लीजिए, काफ़ी सारे लोग पूछ रहे हैं कि बीएड के बुक कौन सी लें, कोई भी बुक ले लीजिए, पतली हो, अच्छे से आप लोग पढ़िए, तैयारी करते रहें, सीडीपी वगैरह अच्छे से पढ़ते रहें, क्योंकि यही सब जो है टेट में भी आपको सुपर टेट में भी देखने को मिलेंगे। और लास्ट में जो नोट्स आया करती है उसे आप लोग जरूर लीजिएगा। ओके, अब बात करते हैं बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 के बारे में। और हाँ, इसमें जो आपका एग्ज़ाम होगा, लिखित एग्ज़ाम होगा, इसमें जितना जो है आप लोग लिखेंगे उतना ही आपका अच्छा नंबर आएगा। तो लिखने से नहीं चूकना है आपको, जितना आप लिखेंगे उतना ही आपको नंबर दिया जाएगा। देखिए, बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 का जो फॉर्म आएगा वो फरवरी में आ जाएगा। 1 फरवरी को जो है इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा और 10 से 12 फरवरी तक में जो है इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। पूरा फरवरी आपका फॉर्म चलेगा। उसके बाद जो एग्ज़ाम होता है वो अप्रैल या मई में एग्ज़ाम होता है, डेट तुरंत दे दी जाती है। अब फरवरी में जो ही आपको पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम आपका कब होगा। अप्रैल मई लास्ट है, एग्ज़ाम हो जाता है। उसके बाद जून से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाती है, जुलाई में आपका एडमिशन हो जाता है, अगस्त से आपका जो है क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं। पिछले दो वर्षों से ऐसा नहीं हो रहा है, कोविड की वजह से जो है दोनों सत्र लेट हो गए हैं, 2020 वाला भी और 2021 वाला भी। इनका जो एग्ज़ाम हुआ है अगस्त में हुआ है, तो इस बार नहीं होगा, ये जल्द ही होगा एडमिशन आपका। तो अगर आपको 2022 में बीएड करना है यूपी से, तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, फाइनल ईयर इस बार अगर आपका है, तब भी आप लोग फॉर्म डाल सकते हैं। बाद में जब आपका एग्ज़ाम वगैरह हो जाएगा ग्रेजुएशन का, एडमिशन टाइम तक में जो है, यानी कि काउंसलिंग होते होते होने से पहले जो है आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए ग्रेजुएशन का, तभी आपकी जो है काउंसलिंग होगी। तो लगभग लगभग सभी का आ जाता है। तो अगर आप ग्रेजुएशन इस बार फाइनल ईयर है अगर आपका, तो आप लोग जो है फॉर्म को डालिएगा, एडमिशन ले लीजिएगा, हो जाएगा। ओके, इसके बावजूद जो है बीएड से संबंधित कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और सहायक अध्यापक यानी कि सुपर टेट की जो है चक्षु पब्लिकेशन की गाइड के अलावा प्रैक्टिस सेट की भी बुक आती है। इसमें आपको 15 प्रैक्टिस सेट और 2018-19 के प्रैक्टिस सेट जो है पेपर भी आपको देखने को मिलेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग परचेज कर सकते हैं। Thank you.